namaskar Kisan sathiyon, मेरा नाम है रघुराज सिंह राठौड़ और Bhoomiputra के इस यूट्यूब चैनल पर मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। Kisan sathiyon, ये video बनाने से पहले मैंने एक video और बनाया इस चैनल पर, जिस पर हमने तस्पर्णी अर्क के बारे में बात करी है। ये video अगर आपने नहीं देखा तो इस video को आप देखिए, क्योंकि जितने भी हमारे रस चूसक कीट होते हैं, साथ ही साथ जितने भी प्रकार की इल्लियां होती है, जो कैटरपिलर्स होते हैं, उन पर काफी ज्यादा अटैक करता है और काफी ज्यादा बेहतरीन रिजल्ट इसके हमने देखे हैं। किसान तो Kisan sathiyon, आज का जो video है वो Agniastr के ऊपर है। Agniastr के ऊपर पूरा डिटेल video होने वाला है, क्या सामग्री हमको उपयोग में लेनी है, साथ ही साथ हमें जितनी भी प्रोसेस है पूरी प्रोसेस किस तरीके से करनी है, अवधि कितनी अवधि में इसको प्रयोग करके खत्म करना है, सावधानी क्या क्या रखनी है, छिड़काव के लिए डोज कितना लेना है, पूरी एक्स वाई जेड जानकारी इस video में समझने वाले हैं। जितनी जितनी भी चीजें आपको घर पे आसानी से मिल जाएगी, अगर आप एक किसान हैं तो डेफिनेटली आपके पास ये सारी चीजें आसानी से मिल जाएगी। Kisan sathiyon, video को आगे बढ़ाने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि मेरा जो चैनल है उसमें 10 से ग्यारह हजार किसान साथी मुझसे जुड़ चुके हैं और काफी अच्छी तरीके से हम एक परिवार के रूप में काम कर रहे हैं और काफी ज्यादा अच्छे इस video में लाने की कोशिश करता हूं और आपके सामने लेकर भी आता हूं। तो मेरा उत्साहवर्धन करने के लिए, साथ ही साथ चैनल को आगे बढ़ाने के लिए, अन्य किसानों तक चैनल को पहुंचाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें और video को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, ताकि मुझे अच्छा मोटिवेशन मिल सके और मैं आने वाले समय में आपके लिए और भी बेहतरीन वीडियोस ला सकूं। Kisan sathiyon, बिना किसी देरी के हम video की शुरुआत करते हैं। आज जो हम बनाने, आज जो हम एक जैविक तरीका जिससे हम कीटनाशक बनाने वाले हैं, इंसेक्टिसाइड बनाने वाले हैं, वो इंसेक्टिसाइड का नाम है Agniastr। जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं, ये आपके तीन तरीके से काम करता है। जितने भी हमारे तने के कीट होते हैं, तने के जितने भी हमारे कीट हैं, स्टेम बोरर है हो गया हमारा, जो कि हम सोयाबीन में काफी ज्यादा देखते हैं, तो तने में जितने भी कीट लगते हैं उनके ऊपर ये अटैक करेगा। फलों में होने वाली सुंडिया, फलों में होने अंदर आपको कीड़े दिख रहे हैं, आपको मुख्य रूप से जितने भी बैंगन की खेती करते हैं उसमें आप देखिए, आप फोटो देखिए, इनको ये कंट्रोल करेगा। साथ ही साथ इल्लियों को भी कुछ मात्रा में ये कंट्रोल करेगा। मैं यहां पर इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जो तस्पर्णी अर्क है ये इल्लियों के ऊपर काफी ज्यादा अटैक करता है और रस चूसक कीटों के ऊपर काफी ज्यादा अटैक करता है। Agniastr थोड़ा कम करेगा क्योंकि इसके भी रिजल्ट मैंने देखे हैं, जो किसान बनाते हैं, जो इसका उपयोग करते हैं, मैं उनसे मिला हूं और मैंने यहाँ पर उनके उपयोग देखे हैं। आपको मैं फोटोज भी शेयर कर दूंगा इंस्टाग्राम पर, आप मुझसे वहां पर जाकर जुड़ जाइए। टेलीग्राम पे हमारे टेलीग्राम पे हमारा जो चैनल है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में, साथ ही साथ हम व्हाट्सएप ग्रुप भी क्रिएट करने वाले हैं, तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहां पे मैं फोटो शेयर करते रहता हूँ।
तो ये पूरी मेथड उन्हीं लोगों ने बताई और मैंने जांचने के बाद, परखने के बाद मुझे सारी चीजें पता चली है एक्यूरेट। तो अब इसको हम बनाएंगे कैसे Agniastr को, इसकी जो जो सामग्री चाहिए वो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। हमको 20 लीटर देसी गाय का गोमूत्र लेना है। उसके बाद हमें नीम की चटनी बनानी है पत्तों की 5 किलो। उसके बाद तंबाकू पाउडर हमको 500 ग्राम लेना है। मार्केट में आसानी से आपको तंबाकू पाउडर मिल जाता है, तंबाकू के पत्ते उनको आप पीस लीजिए। हरी तीखी मिर्च लेना है आपको, हाइब्रिड मिर्ची नहीं लेना है। मैंने यहां पर भी आपको बताया था, जो मार्केट में हाइब्रिड मिर्ची आ रही है जो कि हमें ज्यादा डार्क ग्रीन कलर के नहीं दिखाई देती है, वो कम तीखी होती है और वो इस प्रोसेस में अच्छा अपना रोल नहीं निभाती। लहसुन की चटनी लेना है आपको 500 ग्राम, देसी लहसुन की मिल जाए तो काफी अच्छा है, अन्यथा कोई से भी लहसुन की चटनी नहीं चलेगी। 500 ग्राम आपको पीस के ले लेना है। ये 5 चीजें आपको लेनी है। उसके बाद आपको एक मिट्टी का बर्तन लेना है। यहाँ पर आप लकड़ी का डंडा ले लीजिए आप, या प्लास्टिक का डंडा ले लीजिए। यहाँ पर लकड़ी का ही ले लीजिए क्योंकि इस प्रोसेस में हम इस जो प्रोडक्ट है इसको हम गर्म करने वाले हैं। आप किसी भी धातु का डंडा उपयोग ना करें। अब 48 घंटे का इसमें एक प्रोसेस है जो कि मैं आपको बता रहा हूं। यहां पर मैंने एक चार्ट बना रखा है मेरे हिसाब से छोटा सा। आपको क्या करना है, 48 घंटे तक मिट्टी का जो बर्तन होता है उसमें सारी सामग्री पानी के साथ मिलाकर भर देनी है। अब पहले 48 घंटे तक इनको अच्छे से मिलाकर रख दीजिए, 2 से 3 बार इसको चलाइए। उसके बाद अगले 48 घंटे में आपको इसको 4 बार आग लगा के उबालना है मिट्टी के बर्तन में ही। उसके बाद अगले 48 घंटे तक आपको इसको छांव में रखना है और अगले 48 घंटे में आपको यहां पर इसको डंडे से 4 बार हिलाना है अगले 48 घंटे में, तो आपका ये प्रोसेस पूरा बनकर तैयार हो जाएगा। अब 48 तो यहाँ पे 2 दिन, 2 दिन, 2 दिन, 2 दिन, ठीक है, हमारा हो गए 8 दिन। 8 दिन में हमारा बहुत ही शानदार इंसेक्टिसाइड तैयार है जो कि कम खर्च में आप तैयार कर पाएंगे, आपके इंसेक्टिसाइड का खर्च बचा पाएंगे। और प्राथमिक तरीके पर मैंने तस्पर्णी अर्क में भी आपको समझाया कि जो प्राथमिक स्टेज होती है उसमें आप इनका इस्तेमाल करिए, डेफिनेटली बहुत शानदार रिजल्ट आएंगे। मानता हूं रासायनिक तरीके से काफी अच्छी खेती हम पूरी तरीके से उसको भुला नहीं सकते, और कुछ स्थिति आ जाती है जब उनको रासायनिक तरीके से ही खेती को, जो हमारे कीटनाशक है उनको कंट्रोल करना पड़ता है। साथ ही साथ फंगस की बात करेंगे जैविक में, तो फंगस में भी रासायनिक तरीके से आपको कंट्रोल करना पड़ता है। मगर 8 दिन के प्रोसेस में अगर यहाँ पर आप जितने भी प्राथमिक जो कीट होते हैं हमारे, जो पहले कम मात्रा में अगर आपको खेती में दिखाई देते हैं उनको कंट्रोल करिए, बेहतरीन रिजल्ट आएंगे। 8 दिन में तैयार हो जाएगा। अब इसकी प्रयोग अवधि में बता देता हूं आपको कि कितने महीने में इसको प्रयोग करके आपको खत्म कर देना है।
तीन महीने से ज़्यादा इसको आपको नहीं चलाना है। तीन महीने के अंदर आप इसको खत्म कर दीजिए। बनने के बाद से आठवें दिन हमारा बन गया, इसके बाद से तीस दिन तक आप इसको लीजिए और इसको उपयोग करके खत्म कर दीजिए। सावधानी आपको ये रखना है कि आप मिट्टी के पात्र में ही इसको गर्म करें और ध्यान रखें कि मिट्टी का पात्र टूट फूट ना हो उसमें, वरना था आपका जो पूरा प्रोसेस होने के बाद पूरा मामला बिगड़ सकता है। तो सावधानी आपको यही रखना है कि मिट्टी के पात्र में गर्म करना है आपको। छिड़काव आप कितनी मात्रा में करेंगे तो मेरे किसान साथियों आपको यहां पर 100 लीटर पानी में 100 लीटर पानी में आपको 5 लीटर से 8 लीटर तक आप अपने खेत में कितने कीट है उस हिसाब से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे ज़्यादा का इस्तेमाल ना करें। 100 लीटर पानी में एक एकड़ में आप इसका इस्तेमाल करें, बेहतरीन रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। मेरे किसान साथी मालवा के अगर कहें तो दो बीघा तक आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, दो बीघा तक। एकड़ की मैं बात करूं, डेढ़ से दो बीघा आप इस्तेमाल कर लीजिए। दो बीघा में भी आप कर सकते हैं आठ लीटर अगर आपके पास यहाँ पर एक कंटेंट है। तो किसान साथियों पूरा प्रोसेस हो गया, मैंने सारी चीजें व्यवस्थित समझा दी। इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। तस्पर्णी अर्क हो गया हमारा, अग्नि अस्त्र हो गया है। आने वाले वीडियोस में हम ब्रह्मास्त्र और नीमास्त्र को समझने वाले हैं। आने वाले वीडियोस बहुत ही बेहतरीन आपके लिए होने वाले हैं। इस बोर्ड के ऊपर लगभग हम सौ से सवा सौ वीडियो में आपको समझा दूंगा, तो काफी आप खेती के मास्टर हो जाएंगे। तो किसान साथियों चैनल को प्लीज आप सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। धन्यवाद। Bhoomiputra रघुराज सिंह राठौड़, अपनी खेती अपना परिचय।